आपको देखा होगा, अभी दो तीन दिन पहले मैंने संसद में, पार्लियामेंट में Goa का जिक्र किया था. कैसे कांग्रेस ने Goa मुक्ति संग्राम को तबाह करने का काम किया था, मैंने इसके बारे में पूरे देश को सच्चाइयां बताई थी. बहुत से लोग इस बारे में जानते ही नहीं है कि Goa भारत की आजादी के भी डेढ़ दशक बाद आजाद हुआ था. पंद्रह साल ज्यादा गुलाम रहने के लिए मजबूर किया गया था. भारत के पास फौज थी, सेना थी, हमारी मजबूत नेवी थी. कुछ घंटे में जो काम हो सकता था वो कांग्रेस ने पंद्रह साल तक नहीं किया. Goa के लोग अपनी मुक्ति के लिए संघर्ष करते रहे, सत्याग्रही गोलियां खाते रहे, अत्याचार सहते रहे, लेकिन कांग्रेस की सरकार ने उनकी मदद नहीं की. देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू जी ने लाल किले से कह दिया था, और आज आप उनका भाषण यूट्यूब पर जाकर के सुन सकते हैं. लाल किले से कह दिया था कि Goa की मुक्ति के लिए संघर्ष कर रहे सत्याग्रहों की मदद के लिए वो फौज नहीं भेजेंगे. मतलब तुम जानो तुम्हारा काम जाने, मरना है तो मरो, जीना है तो जीनो, ये तरीका. Goa को लेकर कांग्रेस की यही सोच पहले भी थी और आज भी है।